अस्सलाम वालेकुम class, I am your teacher Ramiza. आज हम आप लोग अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने normalization की सेकंड फॉर्म देखी थी। आज हम लोग normalization की थर्ड फॉर्म देखेंगे कि normalization की थर्ड फॉर्म में क्या किया जाता है। जैसा कि आपको पता है कि मैंने उसके फर्स्ट लेक्चर में ही बताया था कि normalization का जब फ्लो चार्ट ड्रा किया गया था कि थर्ड नॉर्मल फॉर्म में हम लोग ट्रांजिटिव डिपेंडेंसीज को रिमूव करते हैं। जी भाई, थर्ड नॉर्मल फॉर्म में क्या किया जाता है? थर्ड नॉर्मल फॉर्म में रिमूव Transitive dependencies. अब हम लोग Transitive dependencies को रिमूव करें, हमें पता तो होना चाहिए Transitive dependency होती क्या है, ठीक है। तो अब सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि Transitive dependency हमारे पास क्या होती है। जी, Transitive dependency क्या होती है? लाइक आपके पास ये एक टेबल है, ठीक है। अब टेबल के अंदर लाइक स्टूडेंट की ही हम लोग बात करते हैं, तो स्टूडेंट में उसकी प्राइमरी की उसका रोल नंबर, नन की एट्रीब्यूट में उसका नेम एंड सेक्शन, ठीक है। ये आपके पास क्या है? नन की एट्रीब्यूट्स, ठीक है, और ये आपकी क्या है? प्राइमरी की। जी, तो आपका क्या कहता है transitive dependency state that none key attributes depend upon each other. एक टेबल के अंदर आपके जो नन की एट्रीब्यूट्स हैं वो एक दूसरे पे डिपेंड करें, तो ऐसी सिचुएशन, ऐसी dependency को क्या कहा जाता है? ऐसी dependency को कहा जाता है Transitive dependency, जिसमें हमारे पास नन की एट्रीब्यूट्स जो होते हैं वो एक दूसरे पे डिपेंड कर रहे होते हैं, ना कि प्राइमरी की पे, ठीक है। तो transitive dependency state that none key attributes depend upon each other, कि नन की एट्रीब्यूट्स एक दूसरे पे डिपेंड करें, आपस में एक दूसरे पे डिपेंड करें, ना कि प्राइमरी की पे। तो ऐसी dependency क्या, कौन सी dependency होती है हमारे पास? Transitive dependency होती है, ठीक है, जिसमें नन की एट्रीब्यूट्स आपस में एक दूसरे पे डिपेंड कर रहे होते हैं, प्राइमरी की पे डिपेंड नहीं कर रहे होते। लाइक आप, मैंने इधर आपको एग्जांपल दी नेम एंड सेक्शन, ठीक है। अब नेम पे ना ज़ारा है, ज़ारा सेक्शन बी में है, अगेन ज़ारा, ठीक है, ज़ारा सेक्शन बी में, आयशा आयशा सेक्शन ए में, अगेन एक और आयशा, वो भी सेक्शन ए में। अब देखें बी पे वैल्यू ज़ारा, अगेन बी पे वैल्यू ज़ारा, ए पे वैल्यू आयशा, अगेन ए पे वैल्यू आयशा। तो मतलब ये दोनों किस पे डिपेंड कर रहे हैं, एक दूसरे पे डिपेंड कर रहे हैं, और ये दोनों क्या है हमारे पास, नन की एट्रीब्यूट्स। तो ऐसी dependency जिसमें नन की एट्रीब्यूट्स एक दूसरे पे डिपेंड कर रहे होते हैं, ऐसी dependency को कहा जाता है Transitive dependency. तो Transitive dependency आपको बता दिया गया। अब Transitive dependency को किस नॉर्मल फॉर्म में रिमूव किया जाता है? Transitive dependency को हम लोग थर्ड नॉर्मल फॉर्म में रिमूव करते हैं, ठीक है। Transitive dependency का कॉन्सेप्ट हो गया। अब हम लोग देखेंगे कि 3rd NF में क्या किया जाता है। 3rd NF में Transitive dependency को रिमूव किया जाता है। किस तरह रिमूव किया जाता है? जो नन की एट्रीब्यूट्स आपस में एक दूसरे पे डिपेंड हो रहे हैं उनका क्या करें, उनका टेबल ही सेपरेट बना लें, ठीक है। उनका टेबल हम लोग सेपरेट बना लेते हैं, लाइक नेम एंड सेक्शन, इन दोनों का टेबल मैंने सेपरेट बना लिया। इधर में से इन दोनों में से किसी एक को मैं प्राइमरी की बना लूंगी। तो अब सिचुएशन ठीक है कि नन की एट्रीब्यूट डिपेंड करे प्राइमरी की पे, ना कि दूसरे नन की एट्रीब्यूट पे। तो ऐसी सिचुएशन जिसमें Transitive dependency हो उसको थर्ड नॉर्मल फॉर्म में रिमूव किया जाता है। किस तरह रिमूव किया जाता है? जो आपके पास एट्रीब्यूट्स एक दूसरे पे डिपेंड कर रहे हैं उन एट्रीब्यूट्स का टेबल सेपरेट कर लें, उनमें से किसी एक एट्रीब्यूट को प्राइमरी की का स्टेटस दे दें, ठीक है। इधर मेरे पास नेम क्या आ गया प्राइमरी की पे, और दूसरा मेरे पास क्या आ रहा है नन की एट्रीब्यूट, ठीक है। तो आपके पास जब ये दोनों आ गए तो फिर तो सिचुएशन ठीक है ना कि आपके पास जो नन की एट्रीब्यूट्स हैं वो आपकी प्राइमरी की पे डिपेंड करें। तो इसमें हमारे पास फिर इस तरह हम लोग Transitive dependency को रिमूव कर लेते हैं। तो आपको ओवरव्यू दिया था, अब हम लोग एक एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं, उसके बाद आपको पता चलेगा कि Transitive dependency में क्या होता है, किस तरह किया जाता है। आपकी बुक वाले एग्जाम्पल को ही देखते हैं कि आपकी बुक वाली एग्जाम्पल में क्या है जी। इसमें आपके पास एक टेबल है जिसमें आपके पास है customer ID, name, salesman and region. Customer ID में आपके पास है 10, 20, 30, 40, 50 and 60। Name में आपके पास है अहसन, बाबर, अली, दाऊद, रज़ा, फारूक।
उसके बाद सेल्समैन में आपके पास है Ahmad, Bashir, again Ahmad, Khalid, again Bashir and Munir जी। उसके बाद रीजन में आपके पास आ रहा है south, west, south, east, west and north जी। ये आपके पास आपकी थर्ड नॉर्मल फॉर्म के लिए आपके पास एक टेबल आ गया जी। इसमें ये आपकी कॉलम्स बना देते हैं और रोज में इसको डिवाइड कर लेते हैं जी। अब ये आपके पास टेबल आ गया। आपको पहले ही बताया गया था बेटा कि जब आप थर्ड नॉर्मल फॉर्म करोगे आपका table already second normal form में हो, ठीक है। तो आप इधर देख सकते हैं आपका टेबल सेकंड नॉर्मल फॉर्म में है कि none key attributes fully depend upon a part primary key, not a part of primary key. इस टेबल में हमारे पास एक ही प्राइमरी की है, तो मतलब ये टेबल मेरे पास ऑलरेडी सेकंड नॉर्मल फॉर्म में है, ठीक है, कि मेरे जो नन की एट्रीब्यूट्स हैं वो मेरे प्राइमरी की पे ही डिपेंड कर रहे हैं। अब हमने कहा था कि थर्ड नॉर्मल फॉर्म में क्या होता है कि नन की एट्रीब्यूट्स एक दूसरे पे डिपेंड कर रहे होते हैं। तो अब हम इसको क्रॉस चेक करते हैं कि किस तरह डिपेंड कर रहे हैं, हम लोग उस चीज़ को देखते हैं जी। अब देखिए ज़रा customer ID 10, 20, 30, 40, 50, 60, value repeat नहीं हो रही, मतलब मेरी प्राइमरी की पे तो नहीं डिपेंड करेगा। अब नेम देखते हैं, अहसन, बाबर, अली, दाऊद, रजा एंड फरूक, सबकी वैल्यूज डिफरेंट डिफरेंट है, यहाँ पे भी dependency नहीं होगी। सेल्समैन पे आए, सेल्समैन पे अहमद साउथ, अगेन एक और अहमद, अहमद पे साउथ, देखें जरा Ahmad Ahmad and south south, value same. उसके बाद एक और देख लेते हैं, क्या बशीर है दोबारा? जी है, बशीर बशीर एंड बशीर पे वेस्ट एंड वेस्ट, मतलब यहाँ पे जो मेरे नन की एट्रीब्यूट सेल्समैन और रीजन है ये एक दूसरे पे डिपेंड कर रहे हैं, ठीक है। इसमें वैल्यूज आप देख सकते हैं कि अहमद मेरे पास दो दफा आया, दोनों दफा अहमद में रीजन कौन सा था? South south. उसके बाद बशीर, बशीर की भी दो एंट्रीज और दोनों बशीर में आपके पास एंट्री क्या आ रही है? West west. अब इधर क्रॉस चेक करें, इधर अहमद पे एक दफा एहसन है, दूसरे अहमद पे अली, मतलब ये डिपेंड नहीं कर रहा इस पे। दूसरा देख लेते हैं बशीर बशीर, बशीर पे एक तरफ बाबर है, दूसरी तरफ क्या है? रजा, मतलब ये मेरे पास यहाँ पे कोई भी एक दूसरे पे डिपेंड नहीं कर रहा। जो डिपेंड कर रहे हैं नन की एट्रीब्यूट्स वो सेल्समैन और रीजन है जो एक दूसरे पे डिपेंड कर रहे हैं, ठीक है।
तो मैंने क्या कहा था कि हमने क्या करना होता है, जो नन की एट्रीब्यूट्स एक दूसरे पे डिपेंड कर रहे होते हैं उनका टेबल ही हम लोगों ने सेपरेट कर लेना होता है। तो मैं इस टेबल में से जो मेरा सेल्समैन, ठीक है, और रीजन वाले को लैदा कर लूंगी। सेल्स वाला एट्रीब्यूट भी निकाल लिया एंड रीजन वाला भी निकाल लिया, ठीक है, सेल्समैन। अब सेल्समैन में देखें अहमद, रीजन कौन सा था, साउथ। क्या मैं अहमद दूसरी दफा भी लिखूंगी? नहीं लिखूंगी, वैल्यू सेम है, इधर मेरी रिडंडेंसी रिमूव हो गई। एक दफा अहमद लिख लिया, दूसरी दफा अहमद मैं नहीं लिखूंगी। उसके बाद अगला आ रहा है मेरे पास बशीर। बशीर पे मेरा रीजन क्या था, वेस्ट। तो मैं इधर देख लिया मेरा बशीर पे रीजन है वेस्ट, ठीक है। सेकंड वाला मैं नहीं लिखूंगी। और थर्ड मेरे पास आ रहा है खालिद, तो खालिद एज it is आ गया क्योंकि खालिद मेरे पास एक टाइम ही है, खालिद ईस्ट पे। उसके बाद मुनीर, मुनीर पे आ गया मेरा नॉर्थ, ठीक है। तो मैंने जो हमारे पास नन की एट्रीब्यूट्स थे उनका टेबल ही सेपरेट बना लिया। तो फिर मैंने कहा था जब उनका टेबल सेपरेट करना, एक को प्राइमरी की का स्टेटस दे देना। तो इधर मैं सेल्समैन को क्या कर दूंगी, अंडरलाइन कर दूंगी, सेल्समैन मेरी हो जाएगी प्राइमरी की और दूसरा मेरे पास ये आ गया नन की एट्रीब्यूट। तो नन की attribute depend upon a primary key, तो मेरी ये सिचुएशन ट्रू, ठीक है। अब इसमें रिडंडेंसी भी नहीं है, प्रॉब्लम भी नहीं है। तो बाकी मेरे पास कौन सी एंट्री रह गई, कस्टमर आईडी और नेम। कस्टमर आईडी, ठीक है, नेम, और यहाँ की जो प्राइमरी की हो गई सेल्समैन, वो एज it is आ गई, ठीक है। कस्टमर आईडी पे 10, 10 पे क्या नेम है, एहसन, सेल्समैन कौन सा है, अहमद, एज it is आ गया। उसके बाद 20, 20 पे मेरा नेम है बाबर, बाबर पे मेरा सेल्समैन है बशीर, एज it is आ गया। उसके बाद 30, 30 पे मेरा नेम है अली और मेरा सेल्समैन है अहमद, वो भी एज it is मेरे पास आ गया। फिर 40, 40 पे दाऊद, दाऊद पे खालिद आ गया। उसके बाद 50, 50 पे रजा, फिर बशीर एज it is, और उसके बाद लास्ट एंट्री 60, 60 पे फारूक, फारूक पे मुनीर। तो ये देखें आपके पास ये एंट्रीज ऐसे ही आ गई जिसमें सेल्समैन भी आपका प्राइमरी की और कस्टमर आईडी भी आपकी प्राइमरी की, ठीक है। तो इस तरह मैंने अपने टेबल को किस फॉर्म में ले आई, थर्ड नॉर्मल फॉर्म में ले आई, जिसमें मेरे पास जो नन की एट्रीब्यूट्स थे वो आपस में डिपेंड नहीं थे कर रहे, नन की एट्रीब्यूट्स अपनी प्राइमरी की पे ही डिपेंड कर रहे हैं। तो हमने थर्ड नॉर्मल फॉर्म में ट्रांजिटिव डिपेंडेंसीज को डिस्कस किया कि उसको रिमूव करना होता है।
एक अगेन थोड़ा सा ओवरव्यू दे देती हूँ कि normalization में क्या करना होता है। Normalization is a process of producing a simple and more reliable data structure. हमने डेटाबेसेस के अंदर जो हमारे टेबल्स हैं उनका सिंपल और रिलायबल स्ट्रक्चर बनाना होता है। इसकी हमारे पास तीन नॉर्मल फॉर्म्स हैं, हायर नॉर्मल फॉर्म्स भी हैं, लेकिन आपके सिलेबस में तीन का डिस्कस किया हुआ है। तो इसमें हमारे पास first NF, second NF and third NF। First में क्या होता था, फंक्शनल डिपेंडेंसीज को रिमूव किया जाता था। फंक्शनल dependency क्या थी कि अगर एक एट्रीब्यूट की वैल्यू पता है तो मैं उससे सेकंड एट्रीब्यूट की वैल्यू फाइंड आउट कर सकती हूँ, ठीक है। तो B is fully functionally depend upon A, ठीक है। उसके बाद फर्स्ट नॉर्मल फॉर्म की, first normal form states that every cell has an atomic value, हर एक सेल की एक सिंगल एक एटॉमिक वैल्यू होनी चाहिए। उसके बाद हमने सेकेंड नॉर्मल फॉर्म में पार्शियल डिपेंडेंसीज को रिमूव किया। पार्शियल dependency क्या होती है कि none key attribute depend upon a part of primary key, not a whole primary key. वो होल की पे डिपेंड नहीं करते, वो प्राइमरी की के एक पार्ट पे डिपेंड करते होते हैं। तो सेकेंड नॉर्मल फॉर्म में हमने क्या किया कि जो नन की एट्रीब्यूट है वो फुली डिपेंड करें, पार्ट पे डिपेंड ना करें। Second normal form states that none key attributes fully functionally depend upon primary key. उसके बाद थर्ड नॉर्मल फॉर्म में हमने डिस्कस किया ट्रांजिटिव डिपेंडेंसीज को। Transitive dependency states that none key attributes depend upon each other, कि एक टेबल के अंदर दो या दो से ज़्यादा नन की एट्रीब्यूट्स एक दूसरे पे डिपेंड करें तो ऐसी dependency, ऐसी सिचुएशन हमारे पास आती है Transitive dependency. तो थर्ड नॉर्मल फॉर्म में हम लोगों ने Transitive dependency को रिमूव किया कि जहाँ पे नन की एट्रीब्यूट्स आपस में डिपेंड कर रहे हैं उनका टेबल सेपरेट कर लें, उनका सेपरेट टेबल बना के एक को प्राइमरी की का स्टेटस दे दें कि नन की एट्रीब्यूट्स डिपेंड करें प्राइमरी की पे, ना कि दूसरे नन की एट्रीब्यूट पे। तो normalization का कॉन्सेप्ट इतना ही था, होपफुली आप लोगों को समझ आई हो। तो आज का हमारा लेक्चर इतना ही था। अल्लाह हाफिज़ क्लास।
वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, अपनी राय कमेंट करें। ऐसे ही मजीद वीडियोस के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।